हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल Sushma ki rasoi में। आज मैं लेके आई हूँ नवरात्रि स्पेशल आलू बड़े की रेसिपी। जब आपका कुछ करारा खाने को मन हो तो आप इस तरह से आलू बड़ा बनाएँ और व्रत में खाएँ, और आप इसे एक बार खाओगे तो इसका स्वाद आप भूल नहीं पाओगे। और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। और चलो इसे अब बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने आधा किलो आलू ली है, जिसे मैंने बॉईल करके उसका छिलका उतार के ले लिए हैं। और अब हम सबसे पहले एक प्लेट लेंगे और अब एक पिलर लेंगे। पिलर की मदद से सभी आलू को हम अच्छी तरह से मैश करेंगे। मैश हम इसलिए कर रहे हैं ताकि इसमें कोई लम्स ना रह जाए। आप चाहे तो इसे मैशर से भी कर सकते हो, मैं इसे पिलर से कर रही हूँ। इसी तरह से सभी आलू हम पिलर से मैश करके ले लेंगे। और सभी आलू हमने मैश करके ले लिए है। सबसे पहले अब हम एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में हम डालेंगे एक चम्मच ऑयल, मस्टर्ड ऑयल। आप चाहे इसे घी में भी कर सकते हो, जो खाना आप पसंद करते हो व्रत में घी ऑयल, और आपकी मर्जी है। और तेल को हम बढ़िया सा गर्म करके ले लेंगे। तेल हमारा अब गर्म हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच जीरा और साथ में डालेंगे हम एक चम्मच सूखा धनिया और इसे हम कुछ मिनट के लिए भून लेंगे। और अब साथ में डालेंगे एक चम्मच अदरक क्रश किया हुआ और इसे भी हम साथ में भून लेंगे। सभी मसाले हमने अच्छी तरह से भूने ताकि जो उसका कच्चापन है ख़त्म हो जाए, मसाले कच्चे ना रहे। और साथ में डालेंगे दो तीन हरी मिर्च क्रश की हुई। इसमें हम लाल मिर्च नहीं डालेंगे, सिर्फ हरी मिर्च का ही यूज़ करेंगे हम। और सभी मसाले हम अच्छी तरह से दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे। मसाले को भूनते भूनते दो से तीन मिनट हो चुके हैं। अब जो हमने आलू लिए हैं अब वो उसमें हम ऐड करेंगे। सभी आलू हम इसे मसालों के साथ अब मिक्स कर लेंगे अब। और अब हम आलू के साथ मसाले को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि जो मसाला आलू के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। और साथ में डालेंगे हम आधा चम्मच नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हो। और इसे भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और साथ में डालेंगे हरा धनिया बारीक कटा हुआ और इसे भी हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे आलू के साथ। आलू के साथ नमक और मसाले हमने अच्छी तरह से मिक्स करने हैं ताकि आलू के अंदर मसालों का जो टेस्ट है बहुत बढ़िया सा आए। और आलू और मसाले हमारे अच्छी तरह से मिक्स हो चुके हैं। अब इसे हम एक प्लेट में निकालेंगे।
और इसी तरह से सभी आलू हम प्लेट में निकाल लेंगे और इसे हम 10 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए रखेंगे। और इसका बैटर बनाने के लिए मैंने स्वांग का आटा लिया। आप जो सा आटा खाना पसंद करते हो आप वो ले सकते हो। और इस तरह से हम एक बाउल लेंगे। बाउल में हम डालेंगे एक कप आटा। और अब इसमें हम डालेंगे आधा चम्मच नमक। नमक हमने पहले भी डाला था इसलिए हम ध्यान से डालेंगे। और आधा चम्मच हल्दी पाउडर और साथ में डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। और अब हम उसी कप में पानी लेंगे जिस कप में हमने आटा लिया था। और थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी हम मिक्स करेंगे, एक साथ से नहीं डालेंगे। इस तरह से हम अच्छी तरह से मिक्स करते जाएंगे और पानी डालते जाएंगे। बढ़िया सा एकदम सा बैटर बना लेंगे हम। ये देखिए हमारा एकदम बढ़िया सा बैटर बनकर तैयार हुआ है। इसी तरह से आपको भी बैटर रखना है। आपको मैं चम्मच से भी दिखाती हूँ। और ये हमारा एकदम बढ़िया सा बैटर बनकर तैयार हुआ है। ये देखिए, इस तरह से आप भी चेक करके देख लीजिए ना हमारा बैटर ना पतला है ना गाढ़ा है। और स्टफी भी हमारी ठंडी हो चुकी है। चलो अब इसके हम बनाते हैं आलू बड़ा। आलू बड़ा बनाने के लिए मैंने एक से डेढ़ चम्मच के करीब आलू लिए हैं। इसे हम राउंड की शेप में इस तरह से कर लेंगे और एक एक बनाते जाएंगे और इस तरह से प्लेट में हम रखते जाएंगे। और सभी हम इसी तरह से तैयार करके ले लेंगे एक एक बना बना कर। और हमने सभी आलू बड़ा बनाकर तैयार कर लिए। अब इसे हम करेंगे फ्राई। फ्राई से पहले हम करेंगे इस तरह से इसे डिप बैटर में। और बैटर हमें अच्छी तरह से इसके ऊपर लगाना है ताकि जो उसका टेस्ट है बहुत बढ़िया सा आए। और अब इसे हम करेंगे फ्राई। तेल मैंने पहले से ही गर्म होने के लिए रखा था। तेल अब हम धीमी आंच पर रखा हुआ है और इसे हम धीमी आंच पर ही फ्राई करेंगे। आराम आराम से डालेंगे, एक एक करके डालते जाएंगे। और इसे हम धीमी फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे तीन से चार मिनट के लिए। और इसे हम बिल्कुल छेड़ेंगे नहीं, इसी तरह से फ्राई होने के लिए रखेंगे इसे। तीन से चार मिनट जब हमारे हो जाएंगे, अब इसे हम पलट के देखेंगे। तीन से चार मिनट हमारे हो चुके हैं। अब इसे हम दूसरी साइड पलट लेते हैं। और हमने सभी आलू बड़ा दूसरी साइड पलट के ले लिए हैं। इसे भी हम तीन से चार मिनट के लिए दूसरी साइड से भी इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। और तीन से चार मिनट हमारे हो चुके हैं। दूसरी साइड से फ्राई करते करते इसे इसे हम अल्ट पलट के अब एक मिनट के लिए और चला लेंगे। और इसे हमें एक मिनट हो चुका है इसे फ्राई करते करते और ये बाहर से crispy crispy भी हो चुके हैं। अब इसे हम निकाल लेंगे इस तरह से छन्नी में, ताकि जो इसका एक्स्ट्रा ऑयल है वो वापस कढ़ाई में चल जाए और ये खाने में ज़्यादा ऑयली ऑयली भी ना लगे हमें। और हमने सभी आलू बड़ा निकाल के ले लिए छन्नी में और इसे हम कुछ सेकंड के लिए इसी तरह से कढ़ाई के ऊपर रख लेंगे और अब इसे हम प्लेट में निकालेंगे। ये हमारे आलू बड़ा बनकर तैयार है। अब इसी तरह से हम दूसरे भी पूर तैयार करके ले लेंगे।
और इसे भी हम अल्ट पलट के फ्राई कर लेंगे तीन से चार मिनट के लिए। और ये हमारे आलू बड़ा बनकर तैयार है, व्रत स्पेशल recipe नवरात्रि, जो अंदर से सॉफ्ट सॉफ्ट, बाहर से crispy crispy. ये हम मैंने गुड़ की चटनी के साथ इसे सर्व किया है। आप चाहे इसे दही के साथ या ऐसे भी खा सकते हो। और ये खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। और दोस्तों, आप वीडियो देख लेते हो, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दिया करो। और अगर आपको मेरी recipe पसंद आ रही हो तो घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट में बताइएगा आपको कैसे लगी। और मैं फिर आपके लिए लेके आऊँगी इससे भी मज़ेदार recipe. जब तक के लिए बाय बाय। और दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।